नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel statics IQ में। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, आज के इस सेशन में हम बात कर रहे हैं delhi police constable 2023। जी हाँ, delhi police constable भर्ती से रिलेटेड हम यहाँ पे GK GS से जो PYQ पूछे गए हैं उनसे संबंधित जितने क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी के बारे में चर्चा करने के लिए हम यहाँ पे उपस्थित होते हैं और हम चर्चा करते हैं कि किस प्रकार से जो प्रीवियस एग्जाम है उनमें यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं और जो आपकी आगामी 2023 की दिल्ली पुलिस की भर्ती है उसमें आप कैसे 50 में से 50 नंबर तक का जो सिलेबस है कवर कर पा रहे हैं। इस प्रकार इस क्रम में जो हमने आप सभी के सामने एक कोर्स के माध्यम से यहाँ पे जो क्लासेज आरंभ की है उसमें एक पार्ट हो चुका है। पिछले पार्ट में हमने चर्चा की कि पाषाण काल एवं सिंधु घाटी सभ्यता में किस प्रकार से यहाँ पे आपको प्रीवियस एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी को यहाँ पे रखने की कोशिश की है। तो दोस्तों, यदि आज ही आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा ताकि इस प्रकार के समस्त वीडियो सही समय से मिल सके और आपने जो सपना देख रखा है 2023 में वर्दी पाने का, वह सपना आपका साकार हो सके। क्योंकि आपको वर्दी पाने के लिए यहाँ पे कुछ विशेष कार्य करना होगा। तो विशेष कार्य इस प्रकार से आपको बेसिक थ्योरी के साथ साथ जो प्रीवियस ईयर एग्जाम है या दोस्तों मॉक टेस्ट भी लगाने होंगे, प्रैक्टिस सेट भी लगाने होंगे। तो ये तमाम प्रकार के आप कार्य करेंगे तब जाकर आप यहाँ पे दोस्तों 50 में से 40 या 45 के समथिंग स्कोर कर पाएंगे और इतना स्कोर करने के कारण ही दोस्तों आप यहाँ पे दिल्ली पुलिस में सिलेक्शन पा पाएंगे, अन्यथा यहाँ पे सिलेक्शन लेने का कोई शॉर्टकट नहीं होने वाला है। दोस्तों यहाँ पे सिलेक्शन लेने का सबसे बड़ा शॉर्टकट है मेहनत और परिश्रम ही है जो आप यहाँ पे करने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और हाँ, एक बार फिर से आपसे निवेदन है, यदि आज ही आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको दिल्ली पुलिस से रिलेटेड जितने भी तमाम वीडियो होने वाले हैं, चाहे वह दोस्तों आज के इस सेशन में हम बात कर रहे हैं पाषाण काल एवं सिंधु घाटी सभ्यता पार्ट टू, इसके बाद में हम वैदिक संस्कृति, महाजनपद काल, जैन एवं बौद्ध धर्म पे चर्चा करेंगे, मौर्य, मौर्योत्तर काल, गुप्त और गुप्तोत्तर काल के बारे में, भारतीय जो प्राचीन भारतीय क्षेत्रीय राजवंश है उसके बारे में, फिर मध्यकालीन भारत में दिल्ली सल्तनत, मुगल साम्राज्य, मराठा साम्राज्य, सिख साम्राज्य, भक्ति आंदोलन, आधुनिक भारत में कला संस्कृति, पुस्तकें और विश्व का इतिहास, तमाम इस प्रकार के जहाँ से आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे वहाँ से हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इकट्ठे किए हैं और एक टॉपिक से दोस्तों जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं उनको एक जगह रखने की कोशिश की है। तो यहाँ से आपका जो दोस्तों जो क्वेश्चन मिलने वाले हैं वह हंड्रेड परसेंट, जी हाँ हंड्रेड परसेंट है जो एसएससी या दिल्ली पुलिस के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन ये हम आपको कराने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए शुरुआत करते हैं आज के प्रथम क्वेश्चन की। तो आज का प्रथम क्वेश्चन है सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार। तो सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार के बारे में चर्चा करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ओवरऑल बात की जाती है तो इसका विस्तार है इसके विस्तार की ओवरऑल बात की जाती है तो यह तीन देशों के अंदर विस्तृत है। जी हाँ, इसका विस्तार तीन देशों में विस्तृत है। तो देशों के माध्यम से हम पता चलता है तीन देश कौन कौन से हैं। तो एक तो दोस्तों अपना भारत हो चुका है, जी हाँ भारत, पाकिस्तान है और एक अफगानिस्तान। जी हाँ अफगानिस्तान। इन तीन देशों में सर्वाधिक इसका विस्तार है, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता है, अफगानिस्तान है। तो इसमें भी दोस्तों हम बात करें भारत की, तो भारत में सर्वाधिक विस्तार है। जी हाँ, सिंधु घाटी सभ्यता का जो सर्वाधिक विस्तार है वह भारत में सर्वाधिक विस्तार है, जबकि न्यूनतम विस्तार की बात करते हैं तो उसमें अफगानिस्तान आता है। अफगानिस्तान की बात करें तो यहाँ पे दो ही ऐसे स्थल मिले हैं जो यहाँ पे विस्तार हुआ है। तो अफगानिस्तान में दो कौन से ऐसे स्थल है जो इनका स्थल खोदे गए हैं, तो मुंडी गोक है और सोर्तगोई। जी हाँ, मुंडी गोक है, मुंडी गोफ और सोर्तगोई। जी हाँ, मुंडीगोक और सोर्तगोई दो स्थान है जहाँ पे यह अफगानिस्तान में खोजे गए हैं। बाकी जो सर्वाधिक स्थल है भारत के अंदर ही, भारत के अंदर खोजे गए हैं। और दोस्तों भारत के अंदर भी हम बात करते हैं कि भारत में भी सर्वाधिक सिंधु सब सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल किस स्टेट में खोजे गए हैं, तो दोस्तों गुजरात। जी हाँ, गुजरात के अंदर, गुजरात के अंदर सर्वाधिक स्थल, यहाँ भारत की बात करते हैं तो गुजरात में सर्वाधिक स्थल खोजे गए हैं। तो दोस्तों लगभग 2200 स्थल खोजे जा चुके हैं, तो गुजरात में लगभग 2200 स्थल खोजे जा चुके हैं। अब इसके हम विस्तार के बारे में बात करें तो विस्तार के बारे में दोस्तों बात करते हैं यहाँ से कि जो इसका इस प्रकार से उत्तरतम और दक्षिणतम और पूर्वतम और पश्चिमतम बिंदु के बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से इसका जो उत्तरतम बिंदु है वह मांडा है। जी हाँ, उत्तरतम बिंदु की बात करते हैं तो उत्तरतम बिंदु इसका मांडा आता है। तो मांडा दोस्तों कहाँ पे स्थित है? यह जम्मू कश्मीर में। जी हाँ, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर स्थित है। और ये कौन सी नदी के किनारे स्थित है? तो यह चेनाब नदी के किनारे। जी हाँ, मांडा है जो चेनाब नदी के किनारे स्थित है, चेनाब नदी के किनारे यह स्थित है। मांडा के बाद में हम बात करते हैं उत्तरतम बिंदु के बाद में दक्षिणी बिंदु। तो दक्षिणी बिंदु है जो दैमाबाद में स्थित है। जी हाँ, दक्षिणी बिंदु दैमाबाद महाराष्ट्र के अंदर स्थित है, दैमाबाद महाराष्ट्र के अंदर स्थित है। और यह कौन सी नदी के किनारे है? तो यह प्रवरा नदी के किनारे। जी हाँ, प्रवरा नदी के किनारे यह स्थित है, प्रवरा नदी के किनारे स्थित है। उत्तरतम बिंदु की बात करते हैं तो मांडा जम्मू कश्मीर, दक्षिणतम बिंदु आता है दैमाबाद महाराष्ट्र। अब पूर्वोत्तम बिंदु की बात करते हैं तो आलमगीरपुर है। जी हाँ, आलमगीरपुर पूर्वोत्तम बिंदु है, आलमगीरपुर है जो कि इसका पूर्वोत्तम बिंदु है। और ये दोस्तों ये कौन सी नदी के किनारे है? तो आलमगीरपुर है जो कि दोस्तों यहाँ पे यूपी में स्थित है। और यह है हिंडन नदी के किनारे। जी हाँ, हिंडन नदी के किनारे, हिंडन नदी के किनारे यह स्थित है, यह भी आपको पता होना चाहिए। पश्चिमतम बिंदु की बात करते हैं तो पश्चिमतम बिंदु आता है सुत के गाडोर। जी हाँ, सुत के गाडोर आता है जो कि इसका पश्चिमतम बिंदु है। और यह कहाँ पे स्थित है? तो ये दोस्तों बलूचिस्तान। जी हाँ, बलूचिस्तान के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर यह स्थित है। और ये कौन सी नदी के किनारे है? तो ये दासक नदी, जी हाँ, दासक नदी के किनारे, दासक नदी के किनारे यह स्थित है। तो दोस्तों इसके पूर्वतम बिंदु की बात करें, जी हाँ, अब बात करते हैं कि इसका जो उत्तरतम बिंदु है, उत्तरतम बिंदु मांडा चेनाब नदी के किनारे स्थित है। दक्षिणतम बिंदु दैमाबाद जो है महाराष्ट्र में प्रवरा नदी के किनारे है। पूर्वतम बिंदु की बात करें तो आलमगीरपुर है जो यूपी में हिंडन नदी के किनारे स्थित है। और यहाँ पे पश्चिमी बिंदु की बात करते हैं तो सुतकेगाडोर आता है जो दास्क नदी के किनारे पाकिस्तान बलूचिस्तान में स्थित है। तो दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पे इसके जो विस्तार है फैला हुआ है। और दोस्तों इसकी लंबाई की बात करें, जी हाँ, जो इन दोनों की पूर्वतम और पश्चिमतम बिंदु की जो मध्य की जो यहाँ पे लंबाई बताई गई है वह 1600 किलोमीटर है। जी हाँ, 1600 किलोमीटर तक यह फैला हुआ है। और दोस्तों जो उत्तरतम और यहाँ पे दक्षिणतम बिंदु के बारे में दूरी की बात करें तो यह 1400 किलोमीटर तक, जी हाँ, 1400 किलोमीटर तक फैला हुआ है। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको समस्त फैक्ट पता होना चाहिए। एग्जामिनर यहाँ से कुछ भी क्वेश्चन पुटअप कर सकता है, चाहे वो उत्तरतम बिंदु से हो, दक्षिणतम बिंदु, पूर्वतम बिंदु और पश्चिमतम बिंदु हो। और ये जो यहाँ पे उत्तरतम बिंदु है या चारों दिशाओं में स्थित है, वह कौन सी नदी के किनारे स्थित है और यहाँ पे कौन से जो वर्तमान स्टेट के अंदर स्थित है, इस प्रकार के तमाम क्वेश्चन आपको यहाँ से पूछे जा सकते हैं। तो चलिए मैं आशा करता हूँ आपको जो इसके विस्तार से किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं होने वाला है। यदि आपको किसी प्रकार का कंफ्यूजन होता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, तो हम वहां से आपका कमेंट देखकर आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन किया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन पूछा गया है, सिंधु घाटी सभ्यता का कालक्रम क्या है? कालक्रम से आज से है दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता के कालक्रम में भी हमें कई मत देखने को मिलते हैं। जी हाँ, कई मत यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो उन मतों के बारे में चर्चा करें तो दोस्तों यहाँ पे अलग अलग मत दिए गए हैं। जॉन मार्शल के द्वारा यहाँ पे अलग समय बताया गया है, एनसीईआरटी के अनुसार हमें अलग समय बताया गया है, जबकि रेडियो कार्बन पद्धति होती है उसके अलावा हमें अलग समय बताया गया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जॉन मार्शल के आधार पर। जी हाँ, जॉन मार्शल के आधार पे हम बात करते हैं तो जॉन मार्शल जी ने हमें जो सिंधु घाटी सभ्यता का कालक्रम बताया है वह बत्तीस सौ पचास बीसी से बत्तीस सौ पचास ईसा पूर्व से सत्ताईस सौ पचास ईसा पूर्व तक जो समय बताया है वह जॉन मार्शल के द्वारा बताया गया है। तो दोस्तों अब बात करते हैं एनसीईआरटी के अनुसार। तो एनसीईआरटी के अनुसार के बारे में बात करें तो एनसीईआरटी के बारे में हमें जो समय बताया गया है वह पच्चीस सौ बीसी से सत्रह सौ बीसी सिंधु घाटी सभ्यता का समय बताया गया है। जी हाँ, बीसी से सत्रह सौ बीसी जो समय बताया गया है वह एनसीईआरटी पुस्तक के माध्यम से हमें बताया गया है। और अब बात करते हैं जो कार्बन चौदह पद्धति होती है, जी हाँ, कार्बन फोर्टीन पद्धति होती है, उसके यार रेडियो कार्बन पद्धति के आधार पे बात करते हैं तो वह समय बताया गया है तेईस सौ बीसी से तेईस सौ बीसी से सत्रह सौ पचास बीसी। जी हाँ, तेईस सौ बीसी से सत्रह सौ पचास बीसी। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं अलग अलग यहाँ पे समय है। तो हमें जो दोस्तों इनमें से जो एग्जाम में पूछा जाए तो किस प्रकार से करना है। यदि दोस्तों आपको बताया जाए कि सिंधु घाटी सभ्यता का जॉन मार्शल के आधार पर क्रम क्या होने वाला है तो आप यहाँ पे बत्तीस सौ पचास से सत्ताईस सौ पचास बीसी बताना है। यदि यहाँ पे कुछ नहीं पूछा जाता है एनसीईआरटी के आधार पर तो पच्चीस सौ से सत्रह सौ। और दोस्तों यदि सबसे जो यहाँ पे इस पर जो बात करें हम यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो प्रमाणिक मत वो सर्वमान्य मत कौन सा है उसके ऊपर बात करें तो दोस्तों जो रेडियो कार्बन पद्धति है इसे ही दोस्तों सबसे सर्वमान्य मत माना गया है। तो दोस्तों यदि ऑप्शन में आपको पच्चीस सौ से सत्रह सौ दिया हुआ होगा तो यह होने वाला है, अन्यथा दोस्तों तेईस सौ बीसी से सत्रह सौ पचास बीसी जो रेडियो कार्बन पद्धति के आधार पर समय बताया गया है यह सबसे ज़्यादा प्रमाणिक मत एवं सर्वमान्य मत माना गया है। तो दोस्तों यहाँ से आपको ऑप्शन के आधार पर देख के पुटअप करना है। यदि जॉन मार्शल के आधार पर पूछा जाता है तो बत्तीस सौ पचास से सत्ताईस सौ पचास होने वाला है, और अन्यथा आप ऑप्शन के आधार पर इन दोनों में से जो दिया गया होगा वह यहाँ से आपको करना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मकान बना होता था। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के मकान से क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन है पक्की ईंटों का, पत्थर का, लकड़ी का, उपरोक्त सभी का। तो यहाँ पे हम देखने वाले हैं कि जो सिंधु सभ्यता के लोगों का मकान है प्राय पक्की ईंटों से बने होते थे। और साथ ही हम बात करें कि जो सिंधु सभ्यता है एक शहरी सुव्यवस्थित नगरीय व्यवस्था थी। और दोस्तों सिंधु सभ्यता के जो मकान है प्राय मोटी दीवारों के बने होते थे और जिसमें दोस्तों गर्मियों में कमरा ठंडा रह सके। तो दोस्तों जो मकान है काफी मोटी मोटी दीवारों के बने होते थे और मोटी दीवारों का बनाने का कारण है कि जो गर्मियों में ये ठंडे मकान रह सके, इसलिए दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर ए राइट होने वाला है पक्की ईंटों से। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं, मानव द्वारा उपयोग की गई पहली धातु कौन सी थी? तो दोस्तों मानव द्वारा उपयोग की गई पहली धातु के बारे में बात करते हैं तो आप सभी को पता होना चाहिए जो कॉपर है, तांबा है, तांबा ही दोस्तों यहाँ पे मानव द्वारा उपयोग की गई पहली धातु थी। और भारत में जो नवपाषाण काल और सिंधु सभ्यता मुख्य रूप से ताम्रपाषाण काल के दायरे में रखी गई है। तो यहाँ पे ताम्रपाषाण काल से ही दोस्तों तांबा और तांबा होता है कॉपर, तो यहाँ पे कॉपर जो है आपका ऑप्शन नंबर बी राइट होने वाला है। और दोस्तों बात करते हैं कि जो सिंधु सभ्यता के लोग हैं कांस्य से काफ़ी परिचित थे और दोस्तों वह टिन व तांबे को मिलाकर बनाया जाता है। आपको पता होना चाहिए कांसा होता है जो टिन व तांबे को मिलाकर बनाया जाता है। और दोस्तों यहाँ पे लोहा दिया गया है, तो लोहा तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता में इसकी खोज नहीं की गई थी, यह तो उत्तर वैदिक काल में लोहे की खोज हुई थी। तो लोहे की खोज की बात करते हैं तो उत्तर वैदिक काल में, जी हाँ उत्तर वैदिक काल में लोहे की खोज होती है। तो यहाँ से दोस्तों आपका जो मानव द्वारा उपयोग की गई पहली धातु है वह तांबा होने वाली है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं।
अगला क्वेश्चन है, देवी माँ की पूजा संबंधित थी। तो देवी माँ की पूजा दोस्तों कौन से यहाँ पे सभ्यता के अंदर की जाती थी? तो दोस्तों हम बात करते हैं सिंधु सभ्यता। तो सिंधु सभ्यता है जो समाज में एक मातृ सत्तात्मक समाज था और यहाँ से कई टेराकोटा की नारी की मूर्तियाँ भी मिली हैं हमें। और मातृदेवी की पूजा का संबंध भी सिंधु सभ्यता से है और पशुपतिनाथ की भी पूजा यहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता में की जाती थी। और दोस्तों यहाँ पे कुछ इस सिंधु घाटी सभ्यता से एक विशेष प्रकार के कुछ यहाँ पे नर्तकी की जो जैसे मूर्ति मिलती है। और यहाँ पे दोस्तों जो यहाँ पे गर्भ से निकला हुआ एक पौधा दिखाया जाता है। जी हाँ, मूर्ति के गर्भ से पौधा निकला हुआ दिखाई दिया जाता है। और मोहनजोदड़ो से भी एक कांस्य की नर्तकी की मूर्ति मिली है। जी हाँ, मोहनजोदड़ो से भी एक कांस्य की नर्तकी की मूर्ति मिली है। तो इन सभी जो यहाँ पे खुदाई के दौरान मिले हैं तो उनसे हमें पता लगता है कि यहाँ पे देवी माँ की पूजा भी की जाती होगी। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर सी सिंधु घाटी सभ्यता यहाँ से राइट होने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, मोहनजोदाड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा था? तो मोहनजोदाड़ो में जो सबसे बड़ा भवन मिला है उससे क्वेश्चन पूछा गया है। तो मोहनजोदाड़ो का जो यहाँ पे सबसे बड़ा भवन की बात करते हैं तो सिंध मोहनजोदाड़ो सिंध के लरकाना प्रांत में स्थित है और यह सिंधु नदी के किनारे स्थित है और सिंधु सभ्यता का एक प्रसिद्ध स्थल भी है। इसकी खोज के बारे में बात करते हैं तो उन्नीस सौ बाईस में, जी हाँ उन्नीस सौ बाईस में राखलदास बनर्जी के द्वारा इसकी खोज की जाती है। उन्नीस सौ बाईस में राखलदास बनर्जी के द्वारा बनर्जी के द्वारा इसकी खोज की जाती है। और साथ ही हम बात करते हैं यहाँ से कई इमारतें प्राप्त हुई है जिनमें जो इमारतों में अन्नागार सबसे बड़ा भवन है, तो यहाँ पे अन्नागार सबसे बड़ा भवन हो चुका है। और यहाँ से प्राप्त विशाल स्नानागार भी एक भवन है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त अन्य वस्तुओं की बात करें तो इनमें महाविद्यालय भवन है, पुजारी की मूर्ति है, पशुपतिनाथ शिव की मूर्ति आदि है। तो यहाँ से जो सबसे बड़ा भवन होने वाला है वह अन्नागार होने वाला है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर है बी राइट होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, मोहनजोदाड़ो का स्थानीय नाम क्या था? तो यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया है कि मोहनजोदाड़ो का स्थानीय नाम क्या था। तो मोहनजोदाड़ो का जो दोस्तों यहाँ पे नाम बताया गया है आप सभी को, हुआ है मृतकों का टीला। जी हाँ, मोहनजोदाड़ो को मृतकों का टीला भी कहा जाता है, मृतकों का टीला भी इसे कहा जाता है। तो यहाँ से दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर है सी राइट होता है कि मोहनजोदाड़ो का स्थानीय नाम है मोहनजोदाड़ो है जो एक सिंधु घाटी सभ्यता का प्रसिद्ध शहर है जिसे मृतकों का टीला के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा वासियों की किस वस्तु के उत्पादन में अग्रणी थे? तो हड़प्पा वासी किस वस्तु के उत्पादन में अग्रणी थे? तो हम बात करते हैं कि हड़प्पा एक विकसित दोस्तों व्यापार का आधार जो माना गया है हड़प्पा वासियों के लिए वह कृषि पे अधिशेष था। तो यहाँ पे बात करते हैं कि जो हड़प्पा वासी है संभवतः कपास उत्पादन में अग्रणी थे और यहाँ पे अन्य फसलें भी उपजाई उपजाते थे या यहाँ पे खेती की जाती थी। तो इन अन्य फसलों में और क्या क्या फसलें हो सकती हैं जिनमें दोस्तों चावल है, जी हाँ चावल है, गेहूं है, चावल, गेहूं, जौ, तरबूज, मटर, इस प्रकार की तमाम यहाँ पे खेती करते थे। लेकिन उत्पादन किसका अग्रणी किया जाता था? तो यहाँ से कपास का यहाँ पे सर्वाधिक उत्पादन किया जाता था। अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस द्रव्य का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण के मुख्य रूप में किया जाता था? तो दोस्तों क्वेश्चन में सीधा सीधा इस प्रकार से पूछा गया है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान जो यहाँ पे मुद्राएं हुआ करती थी उसका निर्माण किससे किया जाता था। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं कि जो सिंधु घाटी सभ्यता में यहाँ पे किसकी यहाँ पे जो मुद्राएं हैं वो बनाई जाती थी। तो यहाँ पे जो टेराकोटा होता है, इस टेराकोटा की ही दोस्तों यहाँ पे मुद्राएं बनाई जाती थी। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का विशाल स्नानागार पाया गया है। तो जो सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार पाया गया है वह कहाँ पाया गया है? तो विशाल स्नानागार आपको पता है कि मोहनजोदड़ो में पाया गया है। इसके चारों ओर सीढ़ी है तथा कमरे मिले हैं। इस स्नानागार का प्रयोग संभवतः आम जनता के लिए विशेष आयोजनों के लिए ही होता था। और साथ ही हम बात करते हैं जॉन मार्शल के द्वारा, तो इसे तत्कालिक विश्व का आश्चर्यजनक निर्माण भी इस स्नानागार को कहा गया है। तो ये दोस्तों कहाँ पे इसकी खोज की गई थी? तो विशाल स्नानागार की खोज मोहनजोदड़ो के अंदर की जाती है। मोहनजोदड़ो के अंदर, जी हाँ, मोहनजोदड़ो के अंदर इसकी खोज की जाती है। तो यहाँ से आपको ऑप्शन नंबर बी राइट होता है। चलिए स्टूडेंट्स अगले क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश ने भारत में भारत से मोहनजोदड़ो के प्रसिद्ध नर्तक कन्या की प्रतिमा वापस देने के लिए कहा है? तो अभी हाल ही में किस देश के द्वारा भारत से मोहनजोदड़ो की जो प्रसिद्ध नर्तक कन्या की मूर्ति थी वह वापस देने के लिए कहा है? तो कांसे की नर्तकी की मूर्ति जो मोहनजोदड़ो लड़काना जिला सिंध से मिली है, जो वर्तमान में पाकिस्तान का हिस्सा है, और पाकिस्तान ने उस पर अपना हक बना बताए हुए भारत से उसे वापस करने का कहा है। तो दोस्तों यहाँ पे जो मोहनजोदड़ो से जो नर्तक कन्या की मिली है प्रतिमा उसे पाकिस्तान वापस देने वाला है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर डी राइट होता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत क्या थी? तो सिंधु अर्थव्यवस्था की सबसे बड़ी ताकत के बारे में यहाँ पे पूछा गया है, जिनमें कृषि, व्यापार, चाक पर बनाए गए मिट्टी के बर्तन या औजार है। तो दोस्तों सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत कृषि थी और यही कृषि जो है इनके व्यापार में वृद्धि के लिए जिम्मेदार थी और इसी कारण दोस्तों जो है सिंधु घाटी सभ्यता है काफ़ी फली फूली और यहाँ पे काफ़ी विकसित होती है। तो सिंधु घाटी सभ्यता की जो अर्थव्यवस्था की ताकत है यहाँ से ऑप्शन नंबर ए राइट होने वाला है, जो कि काफ़ी कृषि है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं, सबसे प्राचीन सभ्यता का नाम क्या है? तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है सबसे प्राचीन सभ्यता का नाम क्या है? तो विश्व में हम बात करते हैं तो सबसे प्राचीन सभ्यता है वह मेसोपोटामिया की सभ्यता है। जी हाँ, मेसोपोटामिया की सभ्यता सबसे प्राचीन सभ्यता है, सबसे प्राचीन प्राचीन सभ्यता की बात की जाती है तो मेसोपोटामिया की जो सभ्यता है वह सबसे प्राचीन सभ्यता है, यह आपको पता होना चाहिए। और मेसोपोटामिया का जो शब्द है उसका शाब्दिक अर्थ है जो है दो नदियों के बीच का स्थान है और इस यह इराक की दजला और फरात नदियों के बीच में पड़ता है। तो दोस्तों हम बात करते हैं कि जो मेसोपोटामिया की सभ्यता है वह विश्व की सबसे प्राचीन सभ्यता है और इसका जो शाब्दिक अर्थ है वह होता है दो नदियों के बीच का स्थान। जी हाँ, दो नदियों के बीच का स्थान को मेसोपोटामिया कहा जाता है। और ये दोस्तों जो इराक के यहाँ पे इराक की जो दजला और फरात नदी है, इन दोनों नदियों के बिल्कुल मध्य में स्थित है। इसीलिए दोस्तों दो नदियों के मध्य के स्थान को मेसोपोटामिया के नाम से जाना जाता है, जो विश्व की सबसे प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान सिंधु घाटी सभ्यता का पाकिस्तान में है? तो दोस्तों जो सिंधु घाटी सभ्यता का स्थान है जो कि वर्तमान पाकिस्तान के अंदर स्थित है, इस प्रकार से यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो हम बात करते हैं कि जो हड़प्पा में जो हड़प्पा की खोज की जाती है वह पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिले में की जाती है। तो हड़प्पा है यहाँ से दोस्तों इसकी खोज है जो पाकिस्तान के अंदर जो मोंटगोमरी जिला है, मोंट गोमरी जिले के अंदर इसकी खोज की जाती है। तो यह पाकिस्तान के अंदर स्थित है। और अन्य सभी की बात करते हैं तो लोथल के बारे में आप सभी को पता है, यह गुजरात के अंदर स्थित है और यह एक बंदरगाह है। कालीबंगा जो है राजस्थान हनुमानगढ़ में, जी हाँ राजस्थान हनुमानगढ़ के अंदर स्थित है, यह भी आपको पता होना चाहिए। और आलमगीरपुर है जो कि दोस्तों यूपी के अंदर, जी हाँ यूपी के अंदर स्थित है, यूपी के मेरठ में ये इसकी खोज की गई है। तो दोस्तों लोथल गुजरात में, कालीबंगा राजस्थान हनुमानगढ़ में, आलमगीरपुर मेरठ यूपी में और हड़प्पा है जो कि दोस्तों सबसे पहले इसकी खोज की जाती है, पाकिस्तान मोंटगोमरी में स्थित है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर डी राइट होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं, निम्न में से किस नदी के किनारे हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो के अवशेष पाए गए थे? तो यहाँ पे नदियां दी गई है कि हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो के अवशेष किस नदी के किनारे पाए गए हैं। तो हम बात करते हैं कि जो सिंधु सभ्यता है एक विस्तृत भूभाग पर स्थित है और ये दोस्तों इसका विस्तार के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं। उत्तर में जम्मू कश्मीर से लेकर महाराष्ट्र और यूपी से लेकर दोस्तों पाकिस्तान तक इसका फैलाव है जो काफ़ी लंबा हुआ है। तो इसको उत्तरी बिंदु मांडा है जम्मू कश्मीर में बात कर चुके हैं, दक्षिणतम बिंदु की बात कर चुके हैं, पूर्वतम बिंदु की और पश्चिमतम बिंदु की बात कर चुके हैं। तो इनमें सबसे अधिक स्थल है जो सिंधु घाटी, सिंधु व रावी नदी के किनारे स्थित है। तो दोस्तों जो सिंधु और रावी नदी के किनारे ही, जी हाँ सिंधु व रावी नदी के किनारे ही इनके सर्वाधिक स्थल खोजे गए हैं। तो यहाँ पे सिंधु और रावी दोस्तों ऑप्शन नंबर डी राइट होने वाला है, ए और बी। तो यहाँ से सिंधु और रावी नदी के किनारे ही हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के सर्वाधिक अवशेष खोजे जा चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि क्या थी? तो लिपि के बारे में बात करते हैं तो सिंधु घाटी सभ्यता से किसी प्रकार की कोई लिपि हमें प्राप्त नहीं होती है। जी हाँ, इसमें यहाँ पे अज्ञात लिपि प्राप्त होती है। तो इसमें हम यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी राइट होने वाला है, अज्ञात। चलिए अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, दिए गए कोड का उपयोग करके और सही मिलान करे। तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे मिलान करना है। तो मोहनजोदड़ो है, मोहनजोदड़ो से दोस्तों क्या प्राप्त हुआ है? मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार प्राप्त हुआ है। जी हाँ, मोहनजोदड़ो से विशाल विशाल स्नानागार प्राप्त हुआ है। कालीबंगा से बात करते हैं, यहाँ पे हड़प्पा से बात करते हैं तो हड़प्पा से यहाँ पे आने वाला है पुजारी की मूर्ति। जी हाँ, हड़प्पा से हमें पुजारी की मूर्ति प्राप्त हुई है। और दोस्तों कालीबंगा है जहाँ से जुते हुए खेत के निशान मिले हैं, नाली नाली का अवशेष मिला है, लोथल है जो दोस्तों आप सभी को पता है एक बंदरगाह है। तो इस प्रकार से मोहनजोदड़ो से एक विशाल स्नानागार, हड़प्पा से पुजारी की मूर्ति, कालीबंगा से जुते हुए खेत के निशान मिले हैं और यहाँ पे लोथल है एक जो बंदरगाह है या गोदीवाड़ा इसे कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियां कैसी थी? तो सिंधु घाटी जो सभ्यता है दोस्तों आप सभी को पता है एक यहाँ पे विकसित शहरी व्यवस्था, शहरी शहरी या नगरीय दोस्तों व्यवस्था थी व्यवस्था थी। और इसमें दोस्तों जो बिल्कुल रहने की जो व्यवस्था की गई है बिल्कुल की गई। यहाँ की सड़कें हैं जो दोस्तों सीधी सपाट हुआ करती थी और आपस में समकोण पे काटती थी। यहाँ पे दोस्तों नाली के लिए पानी का पानी की व्यवस्था भी की गई है। जी हाँ, पानी के निकास की व्यवस्था भी यहाँ पे अच्छी की गई है। तो यहाँ पे दोस्तों हम देख पा रहे हैं कि चौड़ी व सीधी सड़कें, तो यहाँ से ऑप्शन नंबर ए राइट होता है कि सिंधु सभ्यता है जो एक नगरीय सभ्यता थी और इसमें सभी नगरीय सभ्यताओं के यहाँ तत्व मौजूद थे। जब इनकी बात करते हैं जिनमें दो नगरियाँ हैं, जिनमें जो सड़कें हैं समकोण पे काटना है, चौड़ी सड़कें हैं, जल की निकासी का भी यहाँ पे प्रणाली भी इस सभ्यता के अंदर हमें देखने को मिली है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर ए राइट होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं, किसकी मूर्ति सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना थी या सिंधु घाटी सभ्यता में जो खुदाई के दौरान मिली है एक महत्वपूर्ण है। तो हम बात करते हैं मोहनजोदड़ो की। तो मोहनजोदड़ो से जो नर्तक नृत्य करती हुई कन्या की मूर्ति मिली है, जी हाँ, नृत्य की नृत्य की नृत्य कन्या की मूर्ति मिली है।
मोहनजोदड़ो से, वह जो कांसे की बनी है। और इस जो मूर्ति के अंदर सिंधु सभ्यता के लोगों द्वारा धातु गलाने की प्रक्रिया का भी हमें पता चलता है कि जो यहाँ पे कि जो मूर्ति बनाई गई है तो इससे पता चलता है कि यहाँ पे एक धातु गलाने का कारखाना भी हुआ करता था। और दोस्तों जो इस मूर्ति में उनके उत्कृष्ट शिल्प कला से भी हमें परिचित होने का प्रमाण मिलता है। जो नर्तकी की मूर्ति है जो दोस्तों हमें मिली है वह कहाँ से मिली है, तो नृत्य करती हुई कन्या की मूर्ति है जो मोहनजोदड़ो से, जी हाँ मोहनजोदड़ो से हमें प्राप्त हुई है। तो यह भी आपको पता होना चाहिए कि एग्जामिनर यहाँ से क्वेश्चन पुटअप कर सकता है कि मोहनजोदड़ो से नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज के अंतिम क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल धोलावीरा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो जो सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल है धोलावीरा, वह किसके लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों धोलावीरा है जो सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्रसिद्ध स्थल तो है ही, जो दोस्तों कहाँ पे खोजा गया है? तो जो यहाँ पे जो है गुजरात के कच्छ में, जी हाँ गुजरात के कच्छ के अंदर ही इसकी खोज की गई है। और ये किसके द्वारा की गई है? तो जेपी जोशी के द्वारा, जी हाँ जेपी जोशी के जेपी जोशी के द्वारा इसकी खोज की गई है। और यहाँ पे बात करते हैं कौन सी नदी के किनारे है, तो ये जो धोलावीरा है वह लूनी नदी के किनारे खोजा गया है। और दोस्तों इसका उत्खनन का कार्य किसके द्वारा किया गया है? तो उत्खनन का कार्य है जो रविंद्र सिंह बिष्ट के द्वारा, जी हाँ रविंद्र बिष्ट के द्वारा, रविंद्र सिंह बिष्ट के द्वारा इसका उत्खनन किया गया है। तो ये समस्त फैक्ट धोलावीरा से आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पे खोजे गए हैं, गुजरात के कच्छ में, किसके द्वारा इसकी खोज की गई, तो जेपी जोशी के द्वारा लूनी नदी के किनारे। और इसका उत्खनन का कार्य किसके द्वारा किया गया है, तो रविंद्र सिंह बिष्ट के द्वारा इसका उत्खनन का कार्य किया है। तो यह किसके लिए प्रसिद्ध था? तो यहाँ पे यह बात करते हैं जल प्रबंधन के लिए, जी हाँ जल प्रबंधन के लिए यह मुख्यतः यहाँ पे प्रसिद्ध था। तो यहाँ से आपका ऑप्शन नंबर सी राइट होने वाला है। तो दोस्तों आज का इस सेशन में हमने बात की कि जो यहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता है या पूरा पाषाण काल से जितने भी आपको क्वेश्चन पूछे गए हैं, जी हाँ जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, चाहे वह दोस्तों आपकी एसएससी की एग्जाम हो या दिल्ली पुलिस की एग्जाम हो, उनमें पूछे गए जो रिपीटेड क्वेश्चन है उन सभी को यहाँ में हमने आपके समक्ष रखने की कोशिश की है। तो आपको यहाँ पे दोस्तों कंटेंट के मामले में किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है। आपको जो भी क्वेश्चन यहाँ पे बताया जाने वाला है वह बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड और फिर जो प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन ही है। तो दोस्तों यदि आपको आज का सेशन अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आज ही आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा। और दोस्तों यदि आपको दिल्ली पुलिस से रिलेटेड किसी प्रकार की अन्य सामग्री की या दोस्तों पीडीएफ नोट्स की आवश्यकता होती है तो आप हमें टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं और वहां से आपको दिल्ली पुलिस रिलेटेड और समस्त यहाँ पे current affair, GK, India GK polity समस्त यहाँ पे नोट्स मिलने वाले हैं। तो आप हमें जो टेलीग्राम चैनल पे भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों अब समय हो चुका आप सबसे विदा लेने का, मिलते हैं और अगले शानदार सेशन के साथ। जय हिंद, जय भारत।